हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो अभी हो गया है सुबह और यहाँ पे भगवान जी को कर दिया है प्रणाम। अब करते हैं घर के काम की शुरुआत। यहाँ पे पहले मैं थोड़ा जो रात का बिखरा हुआ रहता है ना, उसको उठा उठा के रखती हूँ। अभी तो फिर भी कम है, अदरवाइज़ तो बहुत टॉय वगैरह बिखरे पड़े रहते हैं। फिर यहाँ से थोड़ा साफ़ सफाई करते हैं धीरे धीरे, बहुत बिखर जाता है सुबह में। ये सारा मैं डेली उठा के डस्टिंग करना डेली का काम है। तो ये और पीछे हमारा सोफ़ा ना दीवार से टच नहीं है, तो वो थोड़ा सा आगे पीछे खिसक जाता है, तो उसको मैनेज करना। इधर ये पूरी साफ़ सफाई चल रही है। वैसे तो ये डेली के सबके घर के काम है, सब अपने अकॉर्डिंग करते हैं। बस आज सोचा सुबह से ब्लॉग बनाते हैं, इसलिए ये छोटे छोटे काम भी दिखा रही हूँ, अदरवाइज ये तो सबके घर में होते हैं, सभी करते हैं। यहाँ पे मैं किचन में आ गई हूँ, किचन की सफाई चल रही है। ये अभी वैसे तो साफ़ ही था, थोड़ी बहुत छोटा मोटा कुछ, इसलिए मैंने, और मैं चकला हमेशा गैस के नीचे रखते हैं, रखना चाहिए या नहीं वो नहीं पता, बट मैं इधर ही रखती हूँ, मेरे को समझ नहीं आता कहाँ रखूँ, तो मैं उधर ही रखती हूँ। अभी इसके बाद मैंने यहाँ पे आलू बॉयल करने रख दिया। आलू बॉयल क्योंकि आज मेरा सैंडविच बनाने का प्लान था और ये लोग सो रहे हैं अभी, तब तक मैंने सोचा पानी गर्म करती हूँ, पानी गर्म हो जाएगा तो फिर इनको जगाऊंगी। पानी गर्म होने रखा है, जब तक मैं सोच रही पेड़ों को पानी डाल के आते हैं। यहाँ पे मेरे छोटे छोटे नन्हे मुन्ने से पेड़ पौधे हैं जिनको मैं पानी दे देती हूँ, और इनको थोड़ा सा मैंने ये कवर करके भी रखा है क्योंकि यहाँ पूरे दिन की धूप लगती है, इसलिए इनको ढक के रखती हूँ। अभी तो खुले हुए हैं, हटा देती हूँ, पीछे कर देती हूँ। अभी दोपहर में मैं इसको पूरा कवर कर देती हूँ जो धूप ना लगे बिल्कुल भी, क्योंकि अभी गर्मी है, बहुत ज़्यादा धूप लगती है। यहाँ यहाँ पर मैं शाम के लिए जग भर के रख रही हूँ क्योंकि शाम को टंकी से बहुत गर्म पानी आता है, इसलिए अभी भर के रख देती हूँ। और ये हमारा पानी गर्म हो गया, मुझे ऐसा लग रहा है कुछ ज़्यादा ही गर्म हो गया है।
ड्रीम आया तुमको?
मेरे को ये ड्रीम आया कि हम, हम स्कूल में बाइक चला रहा हूँ और पापा, आप, पापा और आप पीछे बैठे होते हैं और मानू भी स्कू-, स्कूटर, स्कूटी चलाती है।
मम्मी कब चलाएगी? तुम ही लोग छोटे छोटे चला
अरे सामने पे आया।
सपने में आया? अरे वाह, जल्दी तुम्हारा सपना पूरा हो, मम्मी को बिठा के घुमाओ। यहाँ पे हमारा पानी गर्म हो गया है। अब ये थोड़ा सा ज़्यादा गर्म हो गया है, इसलिए मैंने नॉर्मल पानी मिक्स कर लिया है। अभी ये लोग जग गए हैं तो रूम खाली हो गया। अब इसको भी थोड़ा सा सेटल करते हैं क्योंकि तुरंत की तुरंत हो जाता है तो ठीक रहता है, अदरवाइज फिर अगर थोड़ा पेंडिंग कर दो, अरे पहले ये कर लेते इसको बाद में हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर वो काम पीछे छूट ही जाता है, इसलिए तुरंत की तुरंत कर देती हूँ तो वो ज़्यादा बेटर है।
यहाँ पे ये बेड भी सेट हो गया है अपना। अब इसके बाद हम आ गए नहा धो के किचन में। ये नाश्ते की तैयारी चल रही है। यहाँ पे ये प्याज भून के इसमें आलू डाल रही हूँ क्योंकि आज सैंडविच बनना है। तो ये आलू डाला है और बेटू आलू वाला नॉर्मल सैंडविच नहीं खाता है तो उसके लिए ये टिक्की वाला सैंडविच बना रही हूँ। यहाँ पे लगाया मैंने मेयोनीज और इधर ये एक स्लाइस पर टमाटो सॉस। अब यहाँ पे मैंने रख दिया है ये अपने टिक्की और इसको सेकंड सैंडविच से ब्रेड से कवर कर दिया। यहाँ पे इनको सेक दिया है नॉर्मल। बस ये हो गई तैयार। अभी मैं अपनी सैंडविच बना रही हूँ ये आलू फिल करके और साइड में चाय बन रही है धीरे धीरे। अभी ये हो गया हमारा सैंडविच हो गया था। फिर इसके बाद हम खा पी के दिन में मैंने ये चाय तैयार है। दिन में हमने आलू दाल चावल बनाया था और उसको खा के हम सो गए थे। फिर अभी ये शाम हो गई है और हम लोग छः I think छः सवा छः हो रहा था, हम लोग घूमने के लिए निकले। और ये है रेल, ये मेट्रो ट्रैक है एक्चुअली, ये ऊपर मेट्रो ट्रेन का ट्रैक है और ये मेट्रो ट्रेन का स्टेशन है जो हमको रास्ते में मिला। वैसे ये मेट्रो सिटी है बट ये बहुत अच्छी है, शांत है, लगता नहीं है कि ये मेट्रो सिटी है, बहुत शांत है, सुकून शहर है। और ये I think Elvis bridge है, मेरे को अच्छे से याद तो नहीं है बट ये एल्विस ब्रिज है। फिर हम लोग आ गए काकड़िया, काकड़ी तालाब, जो हमने केवल वहाँ पे सुना हुआ है जेठालाल के मुंह से तारक मेहता में। और यहाँ पे ये बेटू हमारे मस्ती कर रहे, थोड़ा सा एक क्लिप ले ली छोटी सी। ये हम लोग टिकट लेके आए, टिकट हाँ I think ticket ही लेने गए थे, हाँ एंट्री टिकट। और फिर ये हम अंदर जा रहे हैं। ये है तालाब, कांकरिया तालाब। अब मैं सोचती थी मतलब कि केवल तालाब ही होगा, पानी होगा और क्या होगा वहाँ पे, पर मेरे को नहीं पता था बहुत अच्छा है ये तो, बहुत सारी चीज़ें हैं घूमने के लिए, मतलब अच्छा है मतलब। और मुझे नहीं लगता कि एक बार में आप पूरा कवर कर पाओगे, इतनी सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे मंदिर भी हैं, दो मंदिर मिले हमको। और ये है I love Kankaria, और ये I love Kankaria तो पर यहाँ पे आपको फ़ोटो खींचने का मौका मिल जाए ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि लाइन लगी ही रहती है कभी कोई कभी कोई। और यहाँ पे एक छोटा सा प्ले जोन बनाया हुआ है जहाँ पे छोटे छोटे बच्चों के लिए प्ले, प्ले एरिया है, छोटे छोटे गेम्स हैं, ये झूले या क्या बोलते हैं ट्रेन, छोटी छोटी ट्रेन वो सब बना के रखी हुई है। काफ़ी अच्छा है। मतलब मैं तो ये सोचती थी कि केवल कांकरिया तालाब मतलब तालाब होगा। और यहाँ पे ये बेटू ने आइसक्रीम खाई, उसके पापा ने भी उसकी थोड़ी सी खा ली थी। तो यहाँ पे ये हम लोगों ने आइसक्रीम खाई। फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़े। यहाँ पे हॉरर हाउस भी था, यहाँ हम लोग नहीं गए एक्चुअली। और ये है कुछ खाने पीने की शॉप भी है, कुछ नहीं है, काफ़ी सारी है। और यहाँ पे ट्रेन भी चलती है, आप पूरा ट्रेन से विजिट भी कर सकते हो ट्रेन में बैठ के। पर संडे था तो बहुत भीड़ थी, इसलिए हम लोग नहीं बैठे। यहाँ पे ये बीच बीच में छोटे छोटे पार्क जैसे ये स्लाइडर वगैरह लगे हुए हैं, वो भी अच्छी चीज़ है। यहाँ पे हम गए ऊपर झूला झूलने, यहाँ पे ऊपर झूले लगे हुए हैं, छोटे बच्चों के लिए भी है, बड़ों के लिए भी है। तो आ, कुछ झूले मैंने भी झूले, कुछ बेटू ने झूले, मज़ा आया बहुत सारा। ये है बोट और ये है जिप साइकिलिंग। जिप साइकिलिंग भी है और जिप क्या बोलते हैं उसको, वो भी थी। और ये है झूला, इस वाले में मैं बैठी थी, बहुत मज़ा आया, बहुत मीन्स बहुत ज़्यादा। जब ये ऊपर रखता है ना, साँसें रुक जाती हैं, ऐसा वाला था, बहुत मज़ा आया। और ये बेटू इस पर बैठा, पता नहीं वो कैसे बैठ गया, मेरे को तो देख के डर लग रहा था क्योंकि ये ऐसे राउंड राउंड भी घूमती है, तो पर वो अच्छे से एंजॉय किया उसने। बहुत मतलब अच्छी जगह है, अगर आपके यहाँ कोई आता है तो आप उसको लेके जा सकते हैं, मतलब बेहतरीन है, सुकून से बैठने के लिए भी अच्छा है। एक ये वाला झूला, इसमें मैं नहीं बैठी, बट नेक्स्ट टाइम ज़रूर बैठूंगी क्योंकि बैठना तो बनता है। फिर हम लोग आए डिनर करने। यहाँ पे एक साउथ साउथ इंडियन रेस्टोरेंट था, वहाँ पूरा प्लेटर मंगाया हमने साउथ इंडियन का, और फिर उसके बाद घर के लिए निकले। और अभी मैं इस ब्लॉग को इधर ही एंड करती हूँ। थैंक यू सो मच देखने के लिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.